आमतौर किसी भी शुभ कार्य का शुभारंभ परिवार के मुखिया के द्वारा किया जाता है। वैसे ही हमारी जब विधानसभाओं के सत्र स्टार्ट होते हैं तो उनके अंदर सबसे पहला जो भाषण रहता है वो हमारे राज्यपाल यानी राज्य के मुखिया के द्वारा दिया जाता है। और ये जो भाषण होता है इसे हमारे संवैधानिक जो प्रक्रियाएं हैं, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके अंदर special address of the governor या राज्यपाल का विशेष अभिभाषण कहा गया है। ये इम्पोर्टेंट है हमारे विधानसभा की जो कार्रवाइयाँ होती है उनके पॉइंट ऑफ व्यू से, हमारा संविधान के बारे में जो जानकारी होती है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से, और हम लोग कोई भी एग्जाम देते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स उनके पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इससे रिलेटेड जो राज्यपाल का विशेष अभिभाषण है उससे रिलेटेड जो आर्टिकल है हमारे संविधान का वह है आर्टिकल 176, special address by the governor, राज्यपाल का विशेष अभिभाषण। अब सबको पता है कि हमारे संविधान का दो तिहाई हिस्सा है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया गया है, और जो भारत शासन अधिनियम 1935 था उसे बनाने वाली थी ब्रिटिश पार्लियामेंट। यानी हम कह सकते हैं कि हमारी जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है, संसदीय प्रणालियां हैं, उनको हम लोगों ने लिया है Westminster model of parliamentary system. यानी जैसा इंग्लैंड के अंदर सिस्टम काम करता है संसदीय प्रक्रियाओं का, वैसी ही व्यवस्था हम लोगों ने हिंदुस्तान के अंदर की है। तो इंग्लैंड में जब भी कोई सेशन स्टार्ट होता है विधानसभा का, तो वहां पर राजा के द्वारा या जो लॉर्ड कमिश्नर होते हैं वो वहां पर उस सेशन की शुरुआत करते हैं। भारत आज़ाद होने वाला था 1947 में, उससे पहले अंग्रेजों का एक कैबिनेट मिशन आया और उस मिशन ने भारत की संविधान सभा की निर्माण किया। और जब संविधान सभा की बैठकें होती थी तो इन जितने भी आर्टिकल हम लोग संविधान में देखते हैं उन पे बहुत बड़ी चर्चाएं रही, और ऐसी ही चर्चा एक हुई 18 मई सन उन्नीस सौ उनचास को। इस चर्चा के अंदर ये जो हमारा आर्टिकल है आर्टिकल 176, और ये तो राज्यपाल के लिए, और ऐसा ही हमारे राष्ट्रपति के लिए जो आर्टिकल है वो है आर्टिकल 87। तो 18 मई सन उन्नीस सौ उनचास को इस आर्टिकल को अडॉप्ट किया और इस पे काफ़ी चर्चाएं भी रही। और इस चर्चाओं के दौरान और इस आर्टिकल को जब पास किया संविधान सभा ने, तो वहां पे पॉइंट ऐड किए कि ये जो स्पेशल एड्रेस है राज्यपाल के द्वारा ये कब दिया जाएगा। तो सबसे पहली बात आती है शुभारंभ के टाइम में देते हैं, तो शुभारंभ कब कब होता है विधानसभा के सत्रों का।
तो जब कभी भी नई विधानसभा बन के आती है कि आम चुनाव, आमतौर पर तो तीन प्रकार के चुनाव होते हैं, general election, mid term election और बाई इलेक्शन। तो जनरल इलेक्शन का मतलब कि पूरा कार्यकाल हो गया था जिसे विधानसभा का, और कार्यकाल होने के बाद में दोबारा एमएलए के चुनाव हुए और नए एमएलए विधानसभा में आए हैं। अब उनका जो पहला सेशन स्टार्ट होना है, पहला सत्र राज्यपाल ने बुलाया है, तो राज्यपाल खुद जाएंगे और वहां पे अपना स्पेशल एड्रेस देंगे। तो साधारण निर्वाचन के पश्चात प्रथम सत्र के आरंभ में, on the commencement of first session after each general election. तो यहाँ पे याद रखना है हमारे को, जनरल इलेक्शन इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि कोई एमएलए का स्वर्गवास हो गया था और वहां पे नए एमएलए चुन के आए, तो वहां पे राज्यपाल नहीं आएंगे विशेष अभिभाषण देने के लिए। मिड टर्म इलेक्शन के दौरान भी राज्यपाल नहीं आएंगे। जनरल इलेक्शन आम चुनावों के बाद विधानसभा बनेगी तो पहली मीटिंग को यहाँ पर संबोधित करने के लिए राज्यपाल खुद आएंगे। दूसरी बात की केवल एक बार ही आएंगे पांच साल में, नहीं, सालाना आएंगे, शुभारंभ हर साल हो सकता है। तो जो पहला सेशन रहता है हमारे विधानसभा का, तो उस सेशन को भी राज्यपाल के द्वारा स्पेशली एड्रेस किया जाएगा, विशेष अभिभाषण दिया जाएगा। तो प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र के आरंभ में, on the commencement of first session of each year. अब यहां पर ये बातें आ गई। तो हमारे ही संविधान का एक आर्टिकल है 163, उसमें कहा गया है कि राज्यपाल को सलाह और सहायता देने के लिए एक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी, मंत्री परिषद का गठन किया जाएगा जो कि राज्यपाल को एड एंड एडवाइज करे। तो ये जो स्पेशल एड्रेस होता है, क्या राज्यपाल खुद के मन से लिख के आते हैं या राज्यपाल के जैसे सेक्रेटरी ने लिख दिया? ऐसा नहीं होता है। This is a policy statement of the government, ये सरकार का जो नीति निर्धारण का विवरण है वो है ये। तो ये जो स्टेटमेंट रहेगा, ये जो भाषण होता है, ये सरकार लिख के देती है, अर्थात जो मुख्यमंत्री हैं उनके द्वारा लिखा जाता है और ये बताते हैं कि राज्यपाल के माध्यम से कि भविष्य में हम किस प्रकार से हमारी सरकार को चलाएंगे, हमारी क्या क्या नीतियां रहेगी, कौन कौन से एजेंडा है जिन पे हमारे द्वारा काम किया जाएगा। तो क्या यहाँ पर राज्यपाल जो सरकार ने लिख के दिया है उसी अकॉर्डिंग बातें बोलेंगे या अपने मन से, अपने जो विवेकाधीन शक्तियां दी गई है उनको, उन विवेकाधीन शक्तियों के तहत अपने मन से भी ये बोल देंगे? तो ऐसे भी बहुत सारे इश्यू हो जाते हैं। 2023 के अंदर ऐसी ही घटना घटी तमिलनाडु विधानसभा के अंदर। तमिलनाडु के राज्यपाल आर एन रवि, उन्होंने बीच में ही जो अपना अभिभाषण था वो छोड़ दिया और रवाना हो गए, क्योंकि उनको जो स्टालिन गवर्नमेंट है तमिलनाडु की, उन्होंने जो भाषण लिख के दिया था वो बोला नहीं और अपने मन से कुछ चेंजेस कर दिए। जब उन्होंने अपने मन से चेंजेस कर दिए तो वहां पर सरकार ने उनको इंटरप्ट किया, तो वो छोड़ के चले गए। तो ऐसे बहुत सारे केसेज हुए हैं। वेस्ट बंगाल के अंदर भी मामला रहा, तमिलनाडु के अंदर भी मामला रहा और राजस्थान के अंदर भी रहा। उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर राजस्थान के राज्यपाल थे उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर संपूर्णानंद। उनको सरकार ने एक पॉलिसी स्टेटमेंट लिख के दिया और कहा कि आपको ये अपने विशेष अभिभाषण के अंदर बोलना है। डॉक्टर संपूर्णानंद ने मना कर दिया कि ये भाषण तो मैं नहीं बोलूंगा, मेरे खुद के कुछ भी विचार होते हैं। तो क्या राज्यपाल अपने खुद के विचार भी यहाँ पे रख सकता है या गवर्नमेंट कहेगी वही बातें रखी जानी जरूरी है? तो ये मामले अलग-अलग हाई कोर्ट्स में पहुंचे और बाद में जब सुप्रीम कोर्ट में ये मामला पहुंचा तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यहाँ पे राज्यपाल को वही बातें बोलनी होगी जो सरकार ने लिख के दी है। राज्यपाल के अगर मन की बात करनी है, मन में कोई विचार आ रहा है, तो उनके लिए स्पेसिफिकली एक आर्टिकल बनाया है, आर्टिकल 175। वहां पे राज्यपाल का अधिकार होता है, it is a right of the governor of the state to address और send message to the state legislature. और इसी से रिलेटेड जो केंद्र में आर्टिकल होता है वो आर्टिकल राष्ट्रपति के लिए आर्टिकल 86, जहां पर राष्ट्रपति अपने मन में जो बात आए और वो बात शेयर करना चाहता है एमपीज के साथ में, तो वह वहां पे जाके शेयर कर सकता है। वहां पे पूरा विवेक रहता है, अपने मन से ही बात लिख के लेके आते हैं। तो अगर राज्यपाल अपनी मन की बात यहाँ पे करता है तो ये आर्टिकल जो हमारे संविधान है उनका उल्लंघन हो जाता है। तो स्पेसिफिकली उनको फॉलो ही करना है। तो this is a duty of the rajyapal, ये राज्यपाल का कर्तव्य है कि राज्यपाल वही करेंगे जो सरकार कहेगी, और उनका अधिकार आर्टिकल 175 और राष्ट्रपति का अधिकार आर्टिकल 86 के अंदर बताया गया है। तीसरी बात साथ में यहाँ पर यह भी आती है, क्या राज्यपाल को जो पूरा पॉलिसी डॉक्यूमेंट है, विशेष अभिभाषण है जो दिया है, वो पूरा पढ़ना पड़ेगा या बीच में कुछ लाइनें पढ़ के और छोड़ सकते हैं। तो ऐसा एक केस हुआ, Yogendra Singh Hada versus state of Rajasthan, Hada versus state of Rajasthan. इस केस के अंदर ये गाइडलाइन दी गई कि राज्यपाल ये जो विशेष अभिभाषण होते हैं उनकी कुछ लाइनें पढ़ के बाद में मुख्यमंत्री को कह सकते हैं या जो दूसरा कोई भी उनके मंत्रिमंडल का सदस्य है उनको कहकर बाकी की लाइनें पढ़वा सकते हैं। और ऐसा ही वाकया हुआ था राजस्थान विधानसभा में, जब माननीय कल्याण सिंह जी राजस्थान के राज्यपाल थे और उनकी उम्र का तकत होने के कारण उनसे पूरा भाषण नहीं पढ़ा गया, तो बाद के अंदर उनका जो भाषण था वो राजेंद्र राठौड़ ने पढ़ा था। तो ऐसी घटनाक्रम हो जाते हैं। तो राज्यपाल का जरूरी नहीं है कि राज्यपाल पूरा भाषण ही पढ़ के जाएंगे। तो ये अलग-अलग यहाँ पे इनसे रिलेटेड पॉइंट्स बता रखे हैं। तो नॉर्मली तो क्या होता है कि हमारी जो विधानसभा है, और साथ में एक बात इंपॉर्टेंट ये भी है कि ये जो आर्टिकल्स हैं यहाँ पर हमारी जब संविधान सभा की मीटिंग चल रही थी तो वहां पे एक प्रोफेसर के टी शाह नाम के सदस्य थे, उन्होंने यहाँ पर एक पॉइंट भी ऐड किया था। उन्होंने कहा था कि ये जो राज्यपाल या राष्ट्रपति है उनके पास में ये अधिकार होना चाहिए आर्टिकल 176 और आर्टिकल 87 में कि वह अपने विवेक से भी कुछ बातें सरकार का जो पॉलिसी डॉक्यूमेंट विशेष अभिभाषण होता है उसमें ऐड कर सकते हैं। तो हमारे जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे उन्होंने इस प्रस्ताव को रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने कहा कि इनको हम लोग अधिकार दे रहे हैं, बकायदा आर्टिकल 175 और 86 में अधिकार दिया है, तो वहां पे जब इनको मन की बात करनी है, अपने विवेक के अनुसार बातें रखनी है, तो वो वहां पे बातें रख सकते हैं। यहाँ पर तो सरकार के अकॉर्डिंग ही चलना पड़ेगा। फिर बात आती है कि जब भी ये विशेष अभिभाषण दिया जाता है राज्यपाल के द्वारा, या तो राज्यपाल एक ही सदन को बुलाएगा, नॉर्मली राजस्थान के अंदर विधानसभा ही है, विधान परिषद नहीं है। अगर मान लो किसी राज्य में विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है, legislative assembly as well as legislative council, उस स्थिति के अंदर वह दोनों को बुलाएगा। In case state having legislative council, both houses assembled together. This word is very important, assembled together. Vidhan Parishad वाले राज्य की दशा में एक साथ समवेत दोनों सदनों में अभिभाषण, यानी कि यहाँ पे असेंबल्ड करेंगे, मीटिंग नहीं करेंगे, समवेत करेंगे। ये दो वर्ड्स इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे लिए। दोनों सदन है तो उनको बुला के एक साथ यहाँ पे भाषण दे दिया जाएगा। फिर यह जो आर्टिकल है 176, इसका ये क्लोज 1 है। इसका जो क्लोज 2 है उसमें यह बताया गया है कि इससे रिलेटेड कोई भी टाइम पीरियड रहेगा, जैसे ये स्पेशल सेशन चलेगा स्पेशल एड्रेस का, उससे रिलेटेड जो भी प्रक्रियाएं रहेगी वो राज्य का जो विधानमंडल अपनी प्रक्रियाओं के नियम बनाता है, कंडक्ट ऑफ बिजनेस और रूल्स ऑफ प्रोसीजर्स होते हैं, उनके अंदर इससे रिलेटेड प्रावधान बना देगा। वैसे ही राजस्थान विधानसभा के rules of procedure and conduct of business नियम बने हुए हैं और उन नियमों के अंदर इससे रिलेटेड प्रोविजंस किए गए हैं। साथ में आर्टिकल 176 के क्लोज 1 में यह भी बताया गया है कि राज्यपाल जब इनको विशेष अभिभाषण के लिए बुलाएगा तो वहां पे कारण भी बताया जाएगा उनके द्वारा कि हम लोगों ने आपको क्यों बुलाया है। फिर जब हम लोग राजस्थान विधानसभा प्रक्रिया नियम के अंदर आते हैं तो उसका रूल 14 बात करता है कि यहाँ पर राज्यपाल ने जब भाषण दे दिया उसके बाद राज्यपाल को देना है धन्यवाद, और धन्यवाद देने के लिए धन्यवाद प्रस्ताव लाया जाता है, क्योंकि राज्यपाल विधानमंडल के मुखिया होते हैं। जब वो पधारे हैं तो उनको ये सदस्यों की और सरकार की जिम्मेदारी हो जाती है कि उन्होंने आपका पॉलिसी स्टेटमेंट पढ़ा तो आप उनको धन्यवाद दो भी और उस प्रस्ताव को सदन के अंदर पारित भी करवाओ, ये पूरी जिम्मेदारी सरकार की हो जाती है। इसीलिए रूल 14 के अकॉर्डिंग मुख्यमंत्री एक सदस्य को, उनके मंत्रिमंडल का ही होता है, एक सदस्य को ये कहता है कि आप सदन के अंदर थैंक्स गिविंग मोशन लेके आओ, धन्यवाद प्रस्ताव लेके आओ। बाद के अंदर मुख्यमंत्री दूसरे सदस्य को चुनता है कि इस प्रस्ताव के द्वितीयक बनो, यानी उस प्रस्ताव को सपोर्ट करो। तो एक प्रपोजर होता है, दूसरा सेकेंडर। ये जो धन्यवाद प्रस्ताव के लिए होते हैं, दोनों का जो चयन किया जाता है, both are selected by the chief minister of Rajasthan. मुख्यमंत्री द्वारा चयनित सदस्य द्वारा राज्यपाल को धन्यवाद देने हेतु बुलाया जाता है। बाद के अंदर ये जो धन्यवाद प्रस्ताव लाया जाता है उसकी वर्ड भी लिखे हुए हैं, वो एज इट इज वर्ड बोलने हैं। वो है we the members of the Rajasthan Legislative Assembly assembled in this session are grateful to the governor for the address which he has been pleased to deliver to this house. हम राजस्थान विधानसभा के सदस्य माननीय राज्यपाल महोदय का धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने हमारे को यहाँ पे इकट्ठा किया और अपने मुखमंडल से कुछ बेहतरीन शब्द हमारे लिए कहे। जो भी ये बात है ये यहाँ पर बोलनी ही होती है। और ये प्रस्ताव सरकार के लिए एक चैलेंज होता है कि सरकार को इस थैंक्स गिविंग मोशन को हर हाल में पारित करवाना ही होता है। तो ये जो हमारा सेशन था इसमें हम लोगों ने राज्यपाल के विशेष अभिभाषण, स्पेशल एड्रेस से रिलेटेड जितने भी एस्पेक्ट हो सकते हैं, भले ही वो ब्रिटिश प्रक्रियाओं में हो, हमारी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के हो, संविधान के अंदर इससे रिलेटेड जितने भी एस्पेक्ट्स पॉइंट दे रखे हैं वो हैं, अलग अलग केस लॉज और करंट के अंदर इससे रिलेटेड कोई घटनाक्रम हुआ हिंदुस्तान में वो देखें। नेक्स्ट वीडियो में और अन्य पॉइंट इस प्रकार के हम लोग देखेंगे। धन्यवाद।